नमस्कार, आप सभी का स्वागत है भाग्यम में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 29 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की एकादशी है। आज देवशयनी एकादशी है और आज से चातुर्मास शुरू हो रहे हैं। और आज का वार है गुरुवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो स्वाति नक्षत्र दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट तक है। आगे विशाखा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग सिद्ध है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, आध्यात्मिक और लौकिक दोनों दृष्टि से। करण वनिज है, दोपहर बाद तीन बज के आठ मिनट तक, आगे वृष्टिकरण रहेगा। और सूर्योदय का समय दर्शकों आज पांच बज के पच्चीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के छप्पन मिनट से दोपहर बारह बज के बावन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह दस बज के चार मिनट, फिर सुबह ग्यारह बजे और फिर दोपहर बाद तीन बज के उनचालीस मिनट और चार बज के पैंतीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों दक्षिण दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि दक्षिण दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो फिर इसका परिहार करें। परिहार बहुत सरल है, दक्षिण की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा दही जीरा खा लीजिए और पांच कदम पीछे चलिए और भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट को अपने हृदय में माने, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा अच्छी रहेगी और दिशाशूल आपको परेशान बिल्कुल नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर डेढ़ बजे तक और फिर पांच बज के चालीस मिनट शाम से लेकर शाम आठ बज के चालीस मिनट के बीच। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। तो आप अच्छे एफर्ट्स करें, कुछ अच्छा काम करें, कोई अच्छी योजना बनाएं, तो इस समय का ध्यान रखते हुए करेंगे तो सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों तुला है, यानी चंद्रमा तुला राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले अपने पार्टनरशिप के व्यापार में पाएंगे लाभ। वृष राशि वाले ध्यान रखें कि पैसे के लेन देन से विवाद उत्पन्न ना हो जाए आज। और मिथुन राशि वाले छात्र छात्राओं के लिए है ये अच्छा दिन। कर्क राशि वाले घर में किसी मांगलिक कार्यक्रम की बनाएंगे योजना। और सिंह राशि वाले अपने मित्रों के साथ आमोद प्रमोद में रहेंगे व्यस्त। कन्या राशि वाले अपनी कम्युनिकेशन स्किल से उठाएंगे लाभ। और तुला राशि वाले आज बहुत ज्यादा कल्पना रूप में रहेंगे, यानी कल्पनाशील रहेंगे, ज्यादा सोचेंगे। वृश्चिक राशि वाले ध्यान रखें कि आज की यात्रा आपके लिए अच्छी बिल्कुल नहीं रहेगी। और धनु राशि वाले किसी व्यापार के बारे में करेंगे विचार। मकर राशि वाले नई नौकरी या प्रमोशन की उम्मीद कर सकते हैं। और कुंभ राशि वाले किसी देवी मंदिर या धार्मिक स्थान की यात्रा पे जा सकते हैं। और मीन राशि वाले किसी आर्थिक विवाद से मानसिक रूप से रहेंगे परेशान।
अब करते हैं बात आज के दिन की ज्ञान चर्चा पर, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज बात करते हैं देवशयनी एकादशी और चातुर्मास की। पुराणों के अनुसार आज के दिन भगवान श्री हरि योग निद्रा में चले आते हैं और सृष्टि संचालन का कार्यभार भगवान शिव जी को सौंप देते हैं। इस दौरान सभी प्रकार के मांगलिक कार्य जैसे यज्ञोपवीत, विवाह, यज्ञ, गृह प्रवेश, देव प्रतिष्ठा जैसे सभी शुभ कार्य त्याज्य होते हैं, ये बंद हो जाते हैं। इन चार महीनों में बादल वर्षा के कारण और सूर्य चंद्रमा का तेज भी हमें पूरी तरीके से प्राप्त नहीं होता है, जो कि एक प्रकार से प्रकृति का या देव शक्तियों का शयन का प्रतीकात्मक अर्थ है। आधुनिक विज्ञान भी मानता है कि इन चार महीनों में कीटाणुओं की वृद्धि हो जाती है, हमारी जठराग्नि यानी हमारी जो पाचन क्षमता है वो मंद हो जाती है। साधु संतों को भी आप देखेंगे कि साधु संत जन भी जहां होते हैं वहीं रुक जाते हैं, चातुर्मास में प्रवास नहीं करते हैं, विचरण नहीं करते हैं, एक ही स्थान पर रहकर अपनी साधना करते हैं। इस तिथि पर शंखासुर दैत्य का वध हुआ था, जिसके बाद में भगवान श्री हरि चातुर्मास के लिए शयन पर गए थे। दर्शकों, हालांकि इस चातुर्मास में मांगलिक कार्यों का निषेध होता है, लेकिन पूजा अनुष्ठान, घर का जीर्णोद्धार, गाड़ी, गहने खरीदने जैसे काम आप कर सकते हैं। तो ये थी दर्शकों आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं आपके विशिष्ट उपायों पर, जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान आपको देंगे और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को जीवन में पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, बहुत ही तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप लोग आज सुबह नौ बज के तीस मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच में चंदन का इत्र और केसर मिले हुए जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। फिर मंदिर में बैठकर कम से कम ग्यारह माला नमः शिवाय का जाप करें। साथ ही साथ संभव हो तो पांच वृक्ष, केला, अशोक, आम, आंवला और पीपल, ये किसी मंदिर में या पार्क में आज दोपहर एक बज के पैंतालीस से दो बज के पैंतालीस मिनट के बीच में आप लगा दें तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर, बहुत ही अनुकूल, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, बहुत से लोगों को एक डर बना रहता है, हमेशा एक घबराहट बनी रहती है। ये डर और ये बेवजह की घबराहट आगे जाके एंग्जाइटी, डिप्रेशन, नींद ना आना, इस, इस तरीके के मानसिक रोगों में परिवर्तित हो जाते हैं। ऐसी स्थिति अक्सर जन्म पत्रिका के अंदर चंद्रमा के पीड़ित होने से या मंगल सूर्य के निर्बल होने से बनती है। चंद्रमा पीड़ित होने से मन निर्बल हो जाता है, सूर्य और मंगल जब पीड़ित होते हैं तो आत्मशक्ति और कॉन्फिडेंस लूज होती है। ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि नित्य शक्ति उपासना करें, यानी किसी योग्य गुरु से दीक्षा प्राप्त कर किसी भी देवी शक्ति स्वरूप की साधना करें।
और इसके साथ ही अगर इस विशेष मंत्र का आप नित्य जाप करने लगते हैं तो इन सारी मानसिक समस्याओं से और अकारण लगने वाले भय से मुक्त हो जाएंगे। साथ ही साथ किसी भी प्रकार के टोने टोटके, दृष्टि दोष, नजर दोष, नेगेटिविटी, ये कुछ भी आप पर असर नहीं करेगी। आपको करना सिर्फ ये है कि पहले दिन दो पानी वाले नारियल लेकर शिव मंदिर जाएं, एक शिवजी को और एक भगवती को ये नारियल अर्पित कर दें और उनसे फिर इस मंत्र जाप की अनुमति मांगे और रक्षा का अमोघ आशीर्वाद मांगे। फिर नित्य एक माला इस विशेष मंत्र की आप करते रहें और इसका विराट प्रभाव और इसका जो अनुभव है वो आपको अच्छे से समझ आएगा कि कितनी जबरदस्त तरीके से भगवती का आपके ऊपर स्नेह और कृपा हो रही है। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जानी स्वनेन च। मंत्र फिर से समझते हैं। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जानी स्वनेन च। आप कीजिए और इसका चमत्कार खुद अनुभव कीजिए। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को लगता है कि आसपास के लोग उनको बहुत कम वैल्यू देते हैं या अपेक्षित सम्मान उनको जीवन में कभी नहीं मिलता, या वो लोग जो चाहते हैं कि जिससे भी वो मिले तो सामने वाला उनकी तरफ आकर्षित रहे, प्रभावित रहे, तो दो छोटे-छोटे काम आप करना शुरू कर दें जिससे आपकी मनोकामना निश्चित रूप से पूरी हो सके। करना यह है कि एक तो आप अपने कमरे में, पूजा घर में एक ए फोर साइज का कागज दीवार पे चिपकाएं जिसपे लाल स्याही से क्लीम लिखा हो। क्लीम ये बीज मंत्र है, इसको लिख दीजिए और उसके बाद में इस कागज को चिपकाइए दीवार पे। ये इतनी ऊंचाई पे चिपकाएं कि जब आप बैठें सुखासन में तो आपके नज़र के सामने रहे, यानी देखने पे आपकी आंखों के एकदम सामने रहे। अब नित्य 10 से 15 मिनट इस पर एक टक देखने का अभ्यास कीजिए और उस दौरान मन ही मन क्लीम का जप भी करते रहे, यानी क्लीम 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 इस प्रकार से जप चलता रहे। इसके साथ ही नित्य 3 माला इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की भगवान श्री कृष्ण के सामने जाप करना शुरू कर दें। भगवान को मिश्री का भोग लगाएं, देसी घी का दीपक जलता रहे और फिर इस विशिष्ट मंत्र का जाप हो। मंत्र ध्यान से समझिएगा, बहुत बहुत ही तीव्र मंत्र है। मंत्र है कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। कुछ ही हफ्तों के अभ्यास से, साधना से आप देखेंगे कि आप में एक आत्मविश्वास, एक ऑरा डेवलप हो रहा है और आपके आसपास के लोग स्वतः ही आपकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं और आपसे प्रभावित रहने लग गए हैं। जितने दिन, जितने महीने, जितने समय आप ये जाप करेंगे, ये ध्यान करेंगे, उतनी आपकी शक्ति और आपकी ऊर्जा आप में घनीभूत होती रहेगी। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं, आपको समस्याओं से बाहर निकाल रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक गिरधारी लाल जी की बीकानेर से। 24 नवंबर 1965 का इनका जन्म है, शाम सात बज के पांच मिनट का, बीकानेर। प्रश्न किया है, स्वास्थ्य समस्याएं हैं 3 साल से, उपाय बताएं।
गिरधारी लाल जी, आपकी पत्रिका मिथुन लग्न की है। लग्नेश रोग भाव में बैठा है, चंद्र सूर्य केतु का ग्रहण दोष है। पिछले दो साल से आपके राहु की महादशा शुरू हुई है और बारहवें भाव में स्थित राहु की छठे भाव यानी रोग भाव पर पूरी पूरी दृष्टि है। ऐसे में बहुत से रोग उपद्रव अचानक से आपके साथ हो गए, तो अनेक प्रकार की दवाइयां आप ले रहे हैं और किसी का कोई प्रभाव आपको नहीं मिल रहा है। तो सबसे पहले तो आप राहु की शांति करवाइए, बुध के सात गुना जाप करवाइए और फिर नित्य लघु मृत्युंजय ओम होम जूम सह इसकी चार माला का जाप करें और एक पाठ विष्णु सहस्त्र नाम का करना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा नियमित योगाभ्यास आपको करते रहना है, क्योंकि ये दशा भी बहुत लंबी चलने वाली है, तो आपको योग भी बहुत जरूरी है करना। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है पाली से हमारी दर्शक ऋषिता जैन जी की। 19 जुलाई सन 2001 का इनका जन्म है, दोपहर एक बजे पाली। प्रश्न क्या है, कैरियर किस दिशा में है, क्या सरकारी नौकरी के योग हैं क्या? देखिए, आपको टेक्निकल फील्ड में, रोडवेज में, एयरवेज में, पुलिस डिफेंस में नौकरी मिलने के योग हैं और सरकारी नौकरी के आपकी जन्म पत्रिका में बहुत अच्छे चांस है। एक फायर ओपल आप गले में पहन लीजिए पेंडल में, और चंद्र राहु ग्रहण की जो दोष की शांति आप अवश्य करवाइए। इसके लिए रुद्राभिषेक भी कर सकते हैं और इन ग्रहों की शांति भी कर सकते हैं। सन 2026 से 28 के बीच में आपका कैरियर सेट हो जाएगा और आपके अच्छे योग हैं गवर्नमेंट जॉब के, तो आप मेहनत कीजिए। तो दर्शकों, ये था Aaj Ka Panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सटीक विधि सही समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। ज्ञान चर्चा सत्संग को अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को सुखी समृद्ध भगवतमय आदर्श जीवन बनाएंगे। इस कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में, और भाग्यम के भी इस खास सेगमेंट में जहां पर आप और हम ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं कि आज के दिन हम क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की डिवाइन गाइडेंस लेते हैं। कौन सा होगा आपका मूलांक, कौन सी होगी आपकी रीडिंग। अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ही ज्वाइन किया है तो मैं आपको एक उदाहरण देके समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 16 यानी कि 16, तो 1 और 6 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 7, 7 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 29 June 2023 और आज की तारीख को जब हम जोड़ेंगे, 2 और 9 को जोड़ेंगे जोड़ आएगा नंबर 11 और 1 और 1 को जोड़ेंगे आएगा नंबर 2। तो नंबर 2 जो है वो आज की तारीख का मूलांक है और नंबर 2 के जो स्वामी हैं वो हैं चंद्रमा। तो चंद्रमा जो है वो मन के कारक होते हैं और बहुत ज़्यादा हमारी मेंटल और इमोशनल बॉडी पर, हमारे सूक्ष्म शरीर पर चंद्रमा का इफेक्ट पड़ता है।
और हमारे बीते हुए कल वाले एपिसोड में हमने आपको बताया ही था चंद्र नाड़ी के बारे में, लेकिन आज बारी है सूर्य नाड़ी के बारे में जानने की, जिसे कहा जाता है पिंगला। ये हमारी बॉडी का राइट पार्ट होती है, लेफ्ट पार्ट इड़ा, राइट पार्ट पिंगला। तो जो सूर्य नाड़ी है, सूर्य नाड़ी बड़ी ही पावरफुल नाड़ी होती है, क्योंकि कहा जाता है कि जो हमारे प्राण है, जो हमारी प्राणिक ऊर्जा है, वो इसी नाड़ी के माध्यम से गति करती है। तो जब भी हमें कोई ऐसा कार्य करना हो जिसमें बहुत ज़्यादा श्रम चाहिए हो, फिजिकल बॉडी में मेहनत करने की ज़रूरत हो, इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत हो, तो हमारी सूर्य नाड़ी का जागृत होना ज़रूरी है। सूर्य नाड़ी अगर जागृत नहीं होगी, चंद्र नाड़ी क्या करती है, हमें शांत करती है, हमारे को हमारी को भीतर से शीतलता देती है। और वही सूर्य नाड़ी क्या करती है, सूर्य नाड़ी हमारे को जागृत करती है, हमारी एनर्जीज को बढ़ाती है। तो कुल मिला के अगर सूर्य नाड़ी किसी की ब्लॉक है तो क्या होगा, लो बीपी की समस्या होगी, काम करने में कोई मन ही नहीं लगेगा, कहीं ना कहीं एनर्जी नहीं होगी तो काम ही व्यक्ति नहीं कर पाएगा, बहुत जल्दी थक जाएगा, यहाँ तक कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो भी गड़बड़ होगा। तो कहीं ना कहीं सूर्य नाड़ी का जागृत होना और सही समय पर सही कार्य करना, बैलेंस रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि हमारे आने वाले कल में भी मैं आपको एक और नाड़ी के बारे में बात करूंगी जो सबसे मेन नाड़ी है, सुषुम्ना नाड़ी। तो किस प्रकार से सूर्य और चंद्र नाड़ी का बैलेंस किया जाता है, हम कल के एपिसोड में बात करेंगे। लेकिन सूर्य नाड़ी को आज आपको बताती हूं कि यदि आपको कोई श्रम का कार्य करना हो, कोई मेहनत का काम करना हो, फॉर एग्जाम्पल आपको लॉन्ग ड्राइव पे जाना हो, ज्यादा काम करना हो, अगर आपको रनिंग करनी हो, ऑफिस में भागना हो, बहुत ज्यादा शारीरिक मेहनत का काम हो, तो आपको क्या करना है, देखना है आपको नॉस्ट्रल से कि कौन सी आपकी जो नॉस्ट्रल है वो एक्टिवेटेड है, क्या ये वाली लेफ्ट है या राइट है। अगर लेफ्ट नॉस्ट्रल एक्टिवेटेड है तो आपको राइट को जागृत करना है, क्योंकि शारीरिक श्रम राइट से, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद करेंगे और राइट से श्वास को लेना है और छोड़ना है। ये आपको शुरुआत में तेज गति से करना है, फिर आपको धीमा करना है। तो कुल मिला के कुछ समय जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसको कर पाएंगे कि आपकी जो सूर्य नाड़ी है आप उसे एक्टिवेट कर पाएंगे। आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मूलांक एक के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं आज 29 June 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है, देखिए दो कार्ड जो आए हैं, ये है पीस का और सॉसरस का। आपको कहा जा रहा है कि यदि पिछले कुछ समय से किसी प्रकार की आपको टेंशन अपने ऑफिस को लेकर या अपने किसी रिलेशनशिप को लेकर, घर परिवार के किसी मैटर को लेकर चल रही थी, तो परमात्मा आपको कह रहे हैं, माँ भगवती आपको समझा रही हैं कि किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि यहाँ पर देखिए कि जो वेजिटेबल है और बेबी है वो सब आया है कार्ड के अंदर, तो आपको क्लियर कह रहे हैं कि घर परिवार को लेकर, आपके रोजगार को, रोजी रोटी को लेकर बिल्कुल भी चिंता ना करें, भविष्य की चिंता ना करें, सब कुछ बहुत अच्छे से संपन्न होगा। और साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आज की आपकी एनर्जीज बहुत हाई हैं, ऐसे में जो भी आप सोचेंगे उसे आप चरितार्थ कर लेंगे। तो कुल मिला के आपको परमात्मा आज ये गाइड कर रहे हैं कि किसी प्रकार की चिंता ना करें, बल्कि सकारात्मक भाव में रहें। हो सकता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज आपके समक्ष आएं। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 29 June 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें गाइड किया जा रहा है डोंट बैक डाउन. आपको कहा जा रहा है कि यदि आपको लगता है कि आप किसी बात के लिए बिल्कुल सही हैं, आपके अंदर आत्मा कहती है, तो पीछे हटने की जरूरत नहीं है, सच सामने जरूर आएगा। बात यहाँ पर हो रही है विशेष तौर पर आपके रिलेशनशिप की। हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा गलत ठहराने की कोशिश की जा रही हो, आपको बहुत ज़्यादा उस वजह से आप बहुत ज़्यादा डाउन फील कर रहे हो, तो आपको कहा जा रहा है कि चाहे ऑफिस का मामला हो रिलेशनशिप का या अपने घर का, आप जिस चीज़ पर यकीन करते हैं, आपको लगता है आपके अंतरात्मा आपको साथ दे रही है, क्योंकि आज का दिन चंद्रमा का है। चंद्रमा की ऊर्जाएं बड़ी पावरफुल होती हैं, जिससे कि साइकिक पावर, इंट्यूशन बढ़ता है। और अब मूलांक दो की ही बात कर रहे हैं, आपकी जो साइकिक पावर है आज बहुत स्ट्रांग है, आपकी जो इंट्यूशन पावर है आज बहुत स्ट्रांग है। इसलिए किसी भी गलत चीज़ पर हाँ ना करें और जिस चीज़ को आप मानते हैं उसके प्रति आपको बिल्कुल भी झुकना नहीं है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही है 29 June 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है माँ काली का कार्ड है। जब काली माँ का कार्ड आता है तो यकीन मानिए माँ काली की कृपा बनी हुई है आपके ऊपर। और माँ काली आपसे कह रही हैं कि आज के दिन बिल्कुल डिटैचमेंट के भाव में रहिए, क्योंकि काली की जो ऊर्जा है बड़ी ही उग्र है और माँ काली आपके जीवन से आज किसी ऐसे व्यक्ति को, किसी ऐसी परिस्थिति को, किसी ऐसे वस्तु को आपसे अलग कर सकती हैं जो आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसके लिए आपको तैयार रहना है। कुल मिला के आज आप अपने जीवन से हर नेगेटिविटी को हटाने वाले हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 29 June 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है सेंसिटिविटी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आप बहुत ज़्यादा जो है बेचैनी, घबराहट फील कर सकते हैं, छोटी-छोटी बातों पर चिढ़ना, झगड़ना, टेंशन लेना, ये हो सकता है। तो आपको क्या करना है कि आज के दिन आपको अवॉइड करना है ऐसे किसी भी व्यक्ति को, ऐसे किसी भी परिस्थिति को जो आपको ठीक नहीं लगती है, जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव फील करते हो या आपको लगता हो कि यहाँ तो मेरी कोई वर्थ नहीं है, मुझे कोई समझ नहीं रहा है। ऐसी परिस्थितियों को और ऐसे लोगों को थोड़ा सा आपको आज अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी एनर्जीज की प्रोटेक्शन करना आपके हाथ में है। तो आपको क्या करना है, सेंसिटिव आज आप रहेंगे तो किसी भी नकारात्मक या उग्र परिस्थिति से अपने आप को बचाएं। जितना हो सके वो शांत भाव में रहें, किसी से ज़बरदस्ती लड़ाई झगड़ा करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही ऐसी किसी परिस्थिति के आसपास भी आपको रहना है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 29 June 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, फर्टिलिटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आज के दिन प्रेमी जोड़ों को संतान प्राप्ति की खुशी भी हो सकती है। बड़ा ही अच्छा आपका दिन है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आज के दिन अगर आप एक व्यापारी हैं, कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं या आप कुछ नई चीज़ों पर अपना एक्सप्लोर करना चाहते हैं या आप जो है पर्यावरण को लेकर कोई काम कर रहे हैं, पर्यावरण संरक्षण का काम कर रहे हैं या किसी ऐसी एनजीओ के साथ कनेक्टेड है जहां पर नेचर से रिलेटेड, धरती से रिलेटेड, प्रकृति से रिलेटेड काम होता है, तो कार्य बहुत ही अच्छा आपका चलने वाला है। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। पैसों का इन्वेस्टमेंट भी अच्छी जगह आप कर सकते हैं, अच्छे लोगों से मुलाकात हो सकती है, कोई डीड साइन कर सकते हैं। कुल मिला के आज का दिन आपके फेवर का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। 29 June 2023 के लिए और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है, रिसेप्टिविटी का कार्ड है। कहीं ना कहीं परमात्मा आपसे खुश होकर बहुत कुछ आपको प्रदान करने वाले हैं, लेकिन आपको रिसीवर होना है। रिसीवर कैसे होंगे? जब आप बहुत शांत भाव में होंगे, उलझन में नहीं होंगे। समटाइम्स क्या होता है ना कि हमारा कोई कार्य हो रहा होता है लेकिन हम ये सोच रहे होते हैं अरे मेरा काम नहीं हुआ, अरे मेरा काम नहीं हुआ, अरे ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। कहीं ना कहीं ये सारे ना एक ब्लॉकेज को क्रिएट कर देता है आपके ऑरा में, आपके आभा मंडल में ऐसी ब्लॉकेज क्रिएट होती है कि काम होते होते भी अटक जाते हैं। तो आपको क्या करना है, भरोसा रखना है परमात्मा पर, उसकी ब्लेसिंग्स पर और खुद के टैलेंट पर, अपने आप पर भी भरोसा रखिए और यकीन मानिए आपकी चीजें हो रही हैं, आपकी अपॉर्चुनिटीज आपके लिए समीकरण बन रहे हैं, जो आप चाहते हैं उसको प्राप्त करने के समीकरण भी आपको बन रहे हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 29 June 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए कहा जा रहा है, ग्रीन तारा का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है क्षमता से अधिक कार्य करने से बचें, लोगों को ना कहने की आदत डालें, अपने आप को ये सोचकर कि लोगों को मुझे खुश रखना है, इस वजह से खुद को बहुत ज़्यादा डाउन ना करें, अपनी सेल्फ स्ट्रीम को बचाए रखें। और विशेष आपसे कहा जा रहा है कि अगर ऐसा कोई भी काम है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत से भरा है या आपको लग रहा है टफ है, तो ऐसे काम के लिए किसी की सहायता लेने में कोई शर्म नहीं है। तो कुल मिला के आज के दिन अगर ऐसा कोई काम, परिस्थिति, सिचुएशन है जिसमें कोई व्यक्ति मदद नहीं कर सकता, तो परमात्मा से मदद मांगिए, लेकिन मदद जरूर मिलेगी। हाँ, एक महत्वपूर्ण बात, किसी भी नए कार्य को एक तो हाथ में ना लें आज, और किसी भी नए व्यक्ति पर भरोसा करने से पहले थोड़ा सा उसको और परख लें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए आज कैसा गुजरेगा दिन 29 June 2023। माँ भगवती हमें मूलांक आठ के लिए गाइड कर रही हैं। बॉडीज ऑफ वाटर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आप अपने परिवार के संग ऐसे किसी स्थान पर छुट्टियां बिताने जा सकते हैं जहां पर कि पानी का स्रोत हो। इसके अलावा आपको कहा जा रहा है कि आपको जो मैंने पहले आपको बताया था ऑरा क्लीन करने के लिए वाटर प्रोसीजर, आप उसका उपयोग कर सकते हैं। आप अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा नमक मिलाएं और उसके बाद आपको उससे नहाना है और ये आपको भाव देना है, ये आपको विजुअलाइज करना है, इंटेंशन देना है कि आपका आभा मंडल है वो पूरी तरह से शुद्ध हो रहा है। किसी की बुरी नज़र, किसी का नकारात्मक प्रभाव जो है वो आपके शरीर से, आपके आभा मंडल से धीरे धीरे उस जल के माध्यम से प्रवाहित हो रहा है और वो नीचे नाली में बहा चला जा रहा है। और आपको धरती माँ से प्रार्थना करनी है कि जो भी कोई नेगेटिव एनर्जी मेरे शरीर से इस पानी के माध्यम से निकली है, हे धरती माँ आप उसे सोख लीजिए और परमात्मा की ऊर्जा में उसे आप बदल दीजिए, सो that कि वो एनर्जी किसी को भी हार्म ना करे। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि उसके बाद आप क्या करेंगे, शुद्ध जल से नॉर्मली जैसा आप स्नान करते हैं वो आप करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 29 June 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें कहा जा रहा है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। देखिए पिछले कुछ दिनों से आपका ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड आ ही रहा है, तो आपको कहा जा रहा है कि आपके जीवन में परिवर्तन का समय है। अब ये परिवर्तन जो है ये आपको भीतर से मजबूत बना रहा है। स्वाभाविक सी बात है, हर एक चेंज हमारे लिए पॉजिटिव ही होता है, फिर चाहे उस समय नजर ना आ रहा हो, उस समय बहुत ज़्यादा पैनिक हम हो रहे हो, क्रोध भी आ सकता है। हम हम जिसके लिए एक्सपेक्टेशन रखते हैं, हम जिसे प्यार करते हैं, जिन लोगों के साथ हम अपना एक अच्छा जीवन बिताना चाहते हैं, हो सकता है कि वहाँ से भी आपको बेरुखी मिले, लेकिन कुल मिला के सारी चीज़ें आपको मजबूत बनाने के लिए हो रही हैं। सो आपका जो फोकस है वो आपके लाइफ पर्पस पे होना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।